अब देख रहे हैं न्यूज नेटवर्ट टूड़े मैं जावेद अंसारी बावू के साथ मैं मौदूद हूँ जेपी के कोविट केर सेंटर में तीन सो बिस्तरों का यहां पर अस्पताल है पचास बेट ऑक्सीजन है आप अपने टीवी स्क्रीन पर जो इस समय जिनको देख रहे हैं ये ऐसे लोग हैं जो उन मरीजों तक पहुँचने की या उन मरीजों के साथ अपनी दिन चर्या की सुरुआत ही करते हैं जिन से पास जा कि समय आए पिर समझायए देखा सब चीजे और विसके बाद किया उनको भी जा चाहांगी जब सब्सक्रीन के लोग आए देखा सब चीजे और सबस्लीटी देखी उसके बाद पेशिंटों से बात किया उनको भी जांके तो वो भी बोलते हैं कि उन्हें बहुत अच्छा यहां किया जा रहा है और बहुत फ्रेंडली होके वो बात करते हम से और हमें भी देखें हमें भी यहां सारी चीजे प्रवाइट की जाती है पेशेंट भी बिल्कुल कमफर्ट जोन में अपने बात करते हैं तंप्रेचर रही ठीज आने के पहले लग्रत कैसा होगा क्या होगा रही देहितों सब रही से यहां जी हम आ रहे थे तो हम पता नहीं था था कि कैसा वी किसे लोग कि हम टेयुकि हम दो जा रहे तो कोई यह आईडिया नहीं कई लोगों के साथ यहां कई लोगाते कई उसको नहीं जाने लेकिन हमने कोशिश कि काफी जानने के और उन्होंने भी हमें paran लेकिन हम लोग ने उस चीज कोशिश करते हैं एक बड़ी बात जो यह निकल के आई हमने उनसे फ्रेंडली वेवहार बना लिया हम फ्रेंडली हो गए हमें अब लगी ही नहीं रहा कि हम कोविट पेशेंटों के बीच में भी रहे हैं उनकी देख भाल कर रहे हमें ऐसा लगता है कि हम समान पेशेंटों की तरह अपने घर की दिन चर्या को भी प्रारम कर रहे हैं मेरा नाम सेचो कुनाम पंडे हैं जब मेरी ड्यूटी यहां पे लगाई गई तो मैं भी तुर्वासा परेसान हूँ कि अरे वहां पर कोईट वाले पेसेंट रहेंगे बहुत सारे पेसेंट क्या कैसे लेकिन जब मैं यहां पर आई तो मैं यह पदा चला कि हमें यहां अपने जैसे घर यहां कि हमारे माता पिता यहां तो अपने जैसे लगा और जाने के बहुत खुशी कि हम लोग की तुरू मलब किसी की जान बच रही है मैं सुनीता शाके रहे ना मेरे को तो जब यहां मेरी डूटी लगी थी ते मेरे को बहुत ज़्यादा से डर लग रहा था इसने कि मेरी खोटी वेना फोर एजे और मैं बीमार से भीग रसी थी पर हो गया अच्छा है अच्छा तील हो रहा है यहां सभी रोगी अच्छी मैं बीमार थी मुझे यहां बहुत डर लग रहा था जब मेरी यहां पर डूटी लगाई दी आज मुझे पता ही नहीं चल रहा है कि हम लोग कोविट केर सेंटर में काम पर रहे हैं यहां की जो भी स्वास्त कर्मी है स्वास्त स्टाप है उनका एक तर सबसे पहले होता है कि पेशंट जब आते हैं तो वह बहुत डरे हुए रहते हैं पेशंट के साथ में पेशंट की अटेंडर भी प्लस पहले तो पेशंट को कौंसलिंग करना सबसे पहले होता है हमारा नर्सिंग स्टाप जो रहते हैं वो कौंसलिंग करते हैं प्रेशंट क को प्लस पेशंट फैमिली मिंबर को कि यहां नए जगह पर आए हैं कैसी वेवस्ता है क्या है वो सब कॉंसलिंग करना उसके बाद जो ट्रीटमेंट हम लोग देते हैं जो डॉंक्टर्स रहते ट्रीटमेंट करते हैं फिर दीरे फैंडरी हो जाते हैं मतलब पेशंट को जाते है सब कुछ रूटीन की तरह रूटीन में चलने लगता है मैं सिच्टर जैस्री दुवेदी पेशना की तरह आते रहते हैं और कुविट तो ना इए है दो साल से देख रहे हैं कि यह हमारी जैसे फैली है तो लोग भी डर रहे हैं और उनको हमारा सपोर्ट यही रहता है कि जितने भी डर रहे हैं लोग उनको समझाना कि ऐसा कुछ नहीं है, दॉर्मली तरीके से सब यह चला जाएगा. मैं हिमानशे दिवारी, मैं BSC Nursing Staff हूँ, मुझे बहुत लगी फिल होता है कि मैं COVID patient की care कर रही हूँ, क्योंकि आजकल देखा जा रहा है कि patient बहुत डरे हुए हैं, बहुत सहमे हुए आते हैं यहाँ पे, कि हम किस condition पे आये हैं और किस condition पे जहां से जाएंगे, उनको यह तक नह हैं हम जाएंगे की नहीं जाएंगे, तो इस लिए हमको patient को अच्छे से counselling करनी चाहिए, उनकी अच्छे से देखबाल करनी चाहिए, उनको proper treatment मैं आपको रोकूंगा, अगर आपने इनकी बात ध्यान से सुनी होगी, हलाकि मैं आगे भी इन से बात करूँगा, तो एक शब्द इनने इस्तमाल किया था, जिसको सब को बताना है, और सब को ध्यान से सुनना चाहिए, लकी, इनने एक शब्द इस्तमाल किया था, लकी, इ अच्छे से नहीं मिल रही है मतलब अच्छे से कांशलिन करना कि हमको यहाँ पो सबढ़ते से धीक हो कहां है से जाते हैं बस हमारा यही मोटो रहता है, यही गोल रहता है कि पेशेंट ठीक हो कि अच्छे से अपने घर चले रहे हैं सब कुछ बहतर चल रहा है, जैसा हमने सोचा था, ऐसा कुछ नहीं है यहां डर नाम की कोई चीज नहीं, घर अलू बाता बरण में 17 से जादा लोग यहां से ठीक होकर जा चुके हैं गिने चुने लोग बचें, उनको भी 2-4 दिन में हम यहां ठीक कर लेंगे यहां पर जैसा कि अभी तक आपने बात की, यह सारी नर्सिंग स्टाप ता महिलाएं थी माना जाता है, आम तोर से माना जाता है, महिलाएं कोविट केर सेंटर के नाम से वैसे डर थी हलाकि इनकी बात चीज सुनने के बाद आप केट गई होगी कोरोना जितना जिस तरीके से प्रचारित किया गया था, उस तरीके की बीमारी है ही नहीं 100% ठीक होने वाली बीमारी है, अगर आप थोड़ा सा confidence अपने पेशन्ट को दें यहां कुछ और लोग भी मौदूद है, जी बताइए जी मैं टोकर टेंडी सिंग, आईची के साथ दिखाए, जी मैं और मेरा स्वास्त विभाग, स्टाप नर्स, इन्होंने जितने भी पेशन्ट आए, उनको अपने घर जैसा विहाइब किया, उन्हें मोडिफाई किया, और बहुत सारे पेशन्ट वे कहते थे, हम वहाँ एड जिन्दगी से खुश रहने के लिए सभी लोग आये हैं, अपनी जिन्दगी बचाने के लिए आये थे, काउंसलिंग हमने बहतर तरीके से की, जिसका रिजल्ट है, सारे पेशन्ट यहाँ पर ठीक होके जाए, हम सभी COVID-19 स्टाफ हैं, और सर हम लोग अपने जान पे खेलकर सब लोग COVID-19 को बचा रहे हैं, आप बोलो, सबसे बड़ा यही तो सरी एक आंद में है, सरी तो सबसे बड़ा पॉस्टिव थे कि यहां बहतर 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 में आपने बहतर काम किया है, महाल खुला है एक दम से, पेसंटों को भी लगता है कि यह घर जैसा एक दम महाल है, य कोई दीखा थे, उनको कोई, इस सब चीजे बहतर बेवस्ता साथ बिया कुरा का, हमारे साथ तमाम लोग मौजूद थे, हमारे साथ एक ऐसे डॉक्टर भी है, जिनको आम तोर पर आप लोग सभी कोई जानते हैं, हम उनी से बात करेंगे, वो COVID-19 केर सेंटर में उनकी आपकी टीम ने जिस तरीके से कारनामा करके दिखाया है, इसको निश्चित रूप से रीवा के इतिहास में दर्ज कराया जाएगा, खास तोरते मैं नर्सिंग स्टाफ की बात तो नहीं करूंगा, मैं उनको महिला कहूंगा, उन महिलाओं को जो नर्सिंग स्टाफ का काम कर पताईए आपको क्या क्या है, अब ये तो हम सब जानते है करोना जैसे महामारी के रूप में चालू हुआ, और एक बास साफ हो गई थी सुरू सही कि जितना इसमें जो चिकिस्टा की आवस्क्ता है, उतनी सामाजी का वस्क्ता भी है, तो उस आशे से चिकिस्टा के साथ मे हास्पिटल के सात में, कोविट केर सेंटर के नाम से चालू किया गया, इसमें हम अपना साथ में मानी कलेक्टर साहब, मांती महद, बहुत सहयोगरा, उनके सहयोग से ये सब चालू किया गया, और एक ऐसे मरीज, जिनकों की और कोई काम्टिकेसन नहीं है, और पाजिटिव है और उनको अगर एक आइसलेशन में में कांसिलिंग करके रखा जाए उनको लागी कि हम घर के वातावरान में हैं तो वह निगेटिव होके जल्दी अपने स्वास्थ होके घर पहुंच जाते हैं ऐसे महाल में इस चालू किये गए पूर में भी किये पिछले साथ चालू है और यहाँ जितने मरी जाए सब भी सवस्थ हो कре और अच्छे मंगल काम दरी कि गए है सब बहतर तरीके से सवस्थ हो कर गए हैं अपने आप में काफी बड़ी बाद यहां जितने लोग भी थे सबके सवस्थ होके गए किसी को भी कोई भी दिक्कत नहीं थी हमने केवल इतन विमारी नहीं है जो ठीक नहीं हो तकी इस विमारी का सवप्रत्सतिफ siya un आपके साथ है यह सोच थी इन लोगों की जो यहां पर आपके Joel This आगर आप ने को सक्सक्राइब नहीं किया थो चैनल को सब्सक्राइब करने और पहला इकन दबाएं और देखते रहिए News Network Today